नमस्कार दोस्तों, मैं सी anoop bhatia आज आपके सामने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर के आया हूं, will and income tax law. Naturally because of will अगर किसी व्यक्ति को कोई एसेट्स मिलती हैं तो यहाँ पर एक व्यक्ति जो विल के थ्रू एसेट दे रहा है और एक व्यक्ति जो विल के थ्रू एसेट ले रहा है, उन पर इनकम टैक्स के संबंध में, इनकम टैक्स के संदर्भ में क्या-क्या टैक्स इम्प्लीकेशंस निकल करके आते हैं, वो आज की वीडियो के थ्रू मैं आपके सामने डिस्कस करने की कोशिश करूंगा। दोस्तों, आज की वीडियो में जिन एस्पेक्ट्स पर मैं आपसे डिस्कशन करने जा रहा हूं विल से संबंधित, वो क्या-क्या हैं। Whether transfer through will is taxable transfer, whether transferee receiving asset under will is taxable, यानी जिस व्यक्ति ने एसेट Transfer करी है उसके लिए क्या टैक्स लायबिलिटी आएगी, जिस व्यक्ति को विल में कोई एसेट्स मिली हैं उसके लिए क्या टैक्स लायबिलिटी आएगी, cost of acquisition and period of holding asset received under will की क्या हो सकती है, taxability of income received under a will कैसे होगी, इसी प्रकार से income of a minor from asset received under a will वो किस प्रकार से कलर लेगी, और are you liable to pay tax liability of a will writer और नॉट। इन कुछ प्रश्नों के साथ मैं आपके साथ में आगे का डिस्कशन लेके चलूंगा। तो दोस्तों, मेरा पहला प्रश्न है आपके साथ, whether transfer of asset through will is taxable transfer और नॉट। इस संदर्भ में बड़ी स्पष्ट व्यवस्था income tax act 1961 के section 47 में दी गई है और उसमें यह कहा है कि Transfer जो विल के थ्रू होते हैं वो Transfer नहीं माने जाएंगे। यानी अगर आप ट्रांसफरर हैं, आपने अपनी एसेट विल के थ्रू किसी व्यक्ति को दी है, या आप किसी ऐसे व्यक्ति को जानते हैं जो विल के थ्रू कुछ एसेट्स को Transfer कर रहे हैं अपने नियर्स एंड डियर्स में, तो उस व्यक्ति को विल के थ्रू Transfer करने पर किसी प्रकार की कैपिटल गेन टैक्स लायबिलिटी नहीं आएगी यदि रिलेवेंट एसेट कैपिटल एसेट है तो। अगला प्रश्न दोस्तों, whether receipt of asset under will is taxable in the hands of recipient, यानी जो Transferee है जिसको वसीयत के कारण से संपत्तियां मिलती हैं, अब वो कोई रिलेटिव भी हो सकता है, कोई मित्र भी हो सकता है, और इसीलिए सर मैंने आगे बाइफर्केशन किया है, if recipient is a relative and if the recipient is a non relative. तो मैं इस पर भी बड़ी स्पष्ट राय रखता हूं सर, आप रिलेटिव हैं विल करने वाले व्यक्ति के, यानी वसीयतकर्ता के आप रिश्तेदार हैं, या आप रिश्तेदार नहीं हैं, आप उसके मित्र हैं या किसी भी प्रकार से परिचित हैं, अगर आपको वसीयत में कोई एसेट रिसीव हो रही है तो आपके हाथ में कतई किसी प्रकार की इनकम टैक्स लायबिलिटी नहीं आने वाली। इतना व्यवस्था लॉ में स्पष्ट रूप से की गई है इनकम टैक्स लॉ के पर्पसेस से। दोस्तों, यहाँ पर बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है हमारे लिए कि cost of acquisition and period of holding of asset acquired under a will क्या रहने वाली है। ये क्वेश्चन इस संदर्भ में महत्वपूर्ण है कि मैं इसे एक उदाहरण से यदि आपके सामने रखूं कि एक्स को कोई संपत्ति अपने पिताजी से सन 2015 में प्राप्त हुई, उनके पिताजी ने वो एसेट मान लीजिए सर 2002 में एक्वायर करी थी, और एक्स ने 2015 के बाद में मान लीजिए 2019 में वो पर्टिकुलर एसेट को बेच दिया।
तो एक्स की कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या होगी, क्योंकि उसको तो वो एसेट विल में मिली है तो उसकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निल मानी जानी चाहिए। लेकिन नहीं सर, अगर मैं section 49 सबसेक्शन 1 से कलर लेता हूं इनकम टैक्स एक्ट के, तो वो ये स्पष्ट कहता है कि cost of acquisition of previous owner in the case of will will be the cost of acquisition of successor. यानी मेरे उदाहरण में एक्स को अपने पिताजी से जो संपत्ति विल में मिली, वहां एक्स के पिताजी की जो लागत थी वही एक्स की लागत होगी, और साथ के साथ Period of Holding कैलकुलेशन में भी एक्स के पिताजी का Period of Holding काउंट होगा। और ये बात कहाँ महत्व रखती है सर, जब हम इंडेक्सेशन करते हैं। इंडेक्सेशन के पर्पजेज से मेरे उदाहरण में एक्स न केवल पिताजी की कॉस्ट क्लेम कर पाएगा, बल्कि उसके पिताजी ने जब से एसेट ली थी तब से उसको भी उस एसेट का इंडेक्सेशन मिलेगा। तो ये दो महत्वपूर्ण बिंदु sir, cost of acquisition and Period of Holding से रिलेटेड हमें ध्यान रखने चाहिए। मेरा अगला पॉइंट है sir, taxability of income earned from asset received under a will. यानी मैं अगर मान लूं कि मुझे कोई पर्टिकुलर एसेट विल में मिली है अपने पुरखों से, और उस पर्टिकुलर विल से मिली एसेट से मुझे कोई इनकम होती है, तो क्या वो इनकम मेरे हाथ में taxable होगी? 100% सर, वो इनकम मेरे ही हाथ में taxable होनी है। यानी मैं ये कहना चाहता हूं कि जिस व्यक्ति को विल की वजह से, वसीयत की वजह से कोई एसेट रिसीव होती है और वो एसेट से कोई इनकम जनरेट होती है, तो ऐसी इनकम वसीयत प्राप्तकर्ता के हाथ में निश्चित रूप से taxable होगी, इससे कोई मुक्ति नहीं है। एक और प्रश्न देखिए दोस्तों, what if an asset under will is received by a minor. मान लीजिए एक माइनर को अपने दादाजी के देहांत पर दादाजी के विल की वजह से कोई संपत्ति मिलती है, जिससे मैं मान लेता हूं पच्चीस हजार रुपये मासिक किराया आ रहा है, या कोई एफडी मिल रही है जिससे पच्चीस हजार रुपये मासिक ब्याज आ रहा है। तो क्योंकि सर इनकम टैक्स लॉ ये बोलता है सेक्शन 64 में कि माइनर की इनकम उसके पेरेंट्स के हाथ में taxable होगी, तो इस वजह से अगर माइनर को उसके पुरखों से, चाहे माता पिता से अथवा चाहे दादा दादी से, नाना नानी से किसी प्रकार की एसेट मिलती है, तो माइनर के हाथ में टैक्स लायबिलिटी नहीं आएगी उस इनकम की। उस इनकम की टैक्स लायबिलिटी माइनर के पेरेंट्स, माता या पिता, जिसकी भी आय ज्यादा हो, उसके हाथ में टैक्स लायबिलिटी आएगी। हाँ, जिस दिन से माइनर मेजर हो जाएगा सर, उस दिन से टैक्स लायबिलिटी माइनर के हाथ में, यानी क्योंकि अब वो मेजर हो गया है तो अब उसी व्यक्ति के हाथ में जिसने वो एसेट रिसीव करी थी, यानी वसीयत प्राप्त करता, उसके हाथ में वो लायबिलिटी आएगी। यानी वो इनकम जिस दिन से माइनर मेजर होगा उस दिन से उसी माइनर के हाथ में मेजर होने की वजह से taxable होनी शुरू हो जाएगी। ये एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, are you liable to pay tax liability of the will writer? क्यों मैंने ये प्रश्न किस रखा है, किस वजह से रखा सर, आप इसको जरा समझिएगा कि इसके पीछे मेरी मंशा क्या है, कि मैं क्या चीज क्लियर करना चाहता हूं। कि मान लीजिए ए को अपने पिताजी एफ से कोई पर्टिकुलर संपत्ति मिलती है जिसकी वैल्यू 50 लाख है, और उनके पिताजी ने इस पर्टिकुलर संपत्ति के संदर्भ में कोई पर्टिकुलर इनकम जो कमाई उस पर इनकम टैक्स लायबिलिटी नहीं दी।
अब ए के पिताजी के देहांत के बाद वसीयत की वजह से, या अगर वसीयत नहीं है तो भी लॉ ऑफ सक्सेशन की वजह से वो इनकम और वो एसेट अब ए के हाथ में आ रही है। पीछे पिताजी ने जो इनकम कमाई या उस संपत्ति के संदर्भ में और कोई इनकम टैक्स संबंधी लायबिलिटी थी, चाहे पेनल्टी थी, टैक्स था, इंटरेस्ट था, वो नहीं दिया, तो section 159 of income tax law दोस्तों ये कहता है कि successor will be liable to pay the tax liability of the predecessor. तो ये बात ध्यान रखनी है सर कि यदि आपने विल के थ्रू कोई संपत्ति प्राप्त करी है और उस संपत्ति के संदर्भ में कोई टैक्स लायबिलिटी प्रेडेसेसर पर बकाया है, चाहे उसकी इनकम के संदर्भ में या संपत्ति के संदर्भ में, जैसे वेल्थ टैक्स भी हो सकता है, तो वो लायबिलिटी सर सक्सेसर से निश्चित रूप से वसूली जा सकती है। तो इस छोटे से और सरल टॉपिक को मैं यहाँ पर समाप्त कर रहा हूं, परंतु विल के संदर्भ में बहुत सारी क्वेरीज या टैक्सेशन संबंधी और क्वेरीज ऐसी हो सकती हैं जो आपके दिमाग में चल रही हो। आप मुझे लिख सकते हैं, मैं अपनी भरपूर कोशिश करूंगा कि उनका यथोचित समाधान आप तक पहुंचा सकूं। मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।